pregnancy के दौरान हम क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, उसका सीधा असर बच्चे पर होता है। बच्चे के विकास के ऊपर, उसके बौद्धिक विकास के ऊपर, उसके शारीरिक विकास के ऊपर, उसके वजन के ऊपर पड़ता है। इसीलिए pregnancy के दौरान हम खाने पीने का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखते हैं। pregnancy के दौरान दो के लिए खाना चाहिए, सब बोलते हैं। अब वो बात क्वांटिटी में सही नहीं है, यानी कि pregnancy रुके आपको अपनी खाने की क्वांटिटी बढ़ा देनी चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन क्वालिटी आपको बिल्कुल अच्छे से चेक करना चाहिए, न्यूट्रिशियस वहाँ पर खाना आपको खाना चाहिए। आपको ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा मात्रा में खाना चाहिए, लेकिन जितना भी खाओ उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू अच्छी होनी चाहिए। उसमें से iron, calcium, folate, vitamin B twelve, vitamin B six, biotin, vitamin C, ये सारे विटामिन्स और प्रोटीन, मेन प्रोटीन आपको मिलना चाहिए। यदि आप खाते हैं खाना दो के लिए, अपने क्वांटिटी बढ़ा दी, लेकिन प्रोटीन विटामिन के ऊपर काम नहीं किया तो बच्चे को उसमें से कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आखिरी में बच्चे तो आपकी बॉडी में जो पोषण होगा, जो विटामिन्स होगा, वही उसके बॉडी में जाएगा। डायरेक्ट खाना तो उसको मिलने नहीं वाला है। तो आपको ऐसा ही न्यूट्रिशियस खाना खाना चाहिए। और ऐसे में आपको कोई चीज़ गर्म पड़ती हो, ऐसी कोई चीज़ें आपको खाने के लिए मना करते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रही थी कि अंजीर क्या pregnancy के दौरान खाना चाहिए, क्योंकि बड़े लोग, कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि अंजीर गर्म पड़ता है तो आपको pregnancy के दौरान नहीं खाना चाहिए, और डॉक्टर लोग ये बोलते हैं कि आपको अंजीर खा लेना चाहिए, तो हमें क्या करना है। बहुत ज़्यादा एक क्वेरी आ रही थी कि pregnancy के दौरान अंजीर खा सकते हैं या नहीं, उसका एक डिटेल video बना लो। तो pregnancy के दौरान अंजीर खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, खाने चाहिए तो किस मात्रा में खाना चाहिए, उसके क्या-क्या फ़ायदे आपकी बॉडी में है, बच्चे के विकास के लिए अंजीर कितना फ़ायदेमंद है, उन सारी बातों का डिस्कशन इस video में हम करने वाले हैं फ्रेंड। तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया channel को तो कर लीजिए, आपके लिए Garbh Guru बिल्कुल भी फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, pregnancy के दौरान अंजीर खाना चाहिए नहीं, क्या वो गर्म पड़ेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अंजीर के अंदर ऐसे क्या-क्या चीज़ें हैं जो फायदा करेगी आपकी बॉडी को। तो अंजीर के अंदर फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में है, तो यदि आपको कब्ज की दिक्कत रहती है तो अंजीर खाने से आपका कब्ज कम होगा। उसके अंदर वहाँ पर आयरन बहुत अच्छी मात्रा में है, तो यदि आपको हीमोग्लोबिन की कमी रहती है, pregnancy के दौरान हीमोग्लोबिन कम होने के बहुत सारे वहाँ पे क्वेरीज भी आ रहे थे, उसका एक डिटेल video हम बना देंगे। लेकिन यदि आपके अंदर हीमोग्लोबिन कम है, हीमोग्लोबिन कम होने की वहाँ पे संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि बच्चा होता है वो आपके अंदर से आयरन लेगा, और जब आपकी pregnancy होगी तो आपका बॉडी फ्लूइड है, प्लाज्मा है, वो बढ़ेगा, तो हीमोग्लोबिन कम होगा आपका थोड़ा सा। तो यदि हीमोग्लोबिन कम है या आप कितनी भी दवाई खा रहे हो बढ़ नहीं रहा है, तो ऐसे में आपको अंजीर होगा वो हीमोग्लोबिन को बढ़ाने में हेल्प करेगा। आपकी भूख जो बहुत ज़्यादा लगती है, थोड़ी थोड़ी देर में आपको भूख लगेगी, और वो हंगर प्रेस के कारण आप कुछ ना कुछ खाते रहेंगे। ऑब्वियस है यदि आपको बीच में भूख लगेगी तो आप जंक फूड ज़्यादा सिलेक्ट करेंगे और जिसके चलते आपका वेट गेन भी ज़्यादा होगा। और यदि ज़्यादा वेट गेन होगा तो पोस्ट प्रेगनेंसी में उसको कम करने में उतनी ही दिक्कत आएगी। तो यदि आपका हेल्दी वेट गेन हो रहा है, यानी कि एक महीने में एक किलो बढ़ रहा है तो वो तो नॉर्मल है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। मैक्सिमम एक या डेढ़ किलो वेट बढ़ना चाहिए, उससे ज़्यादा वेट आपका नहीं बढ़ना चाहिए। तो यदि आपको बार बार भूख लगती है तो वो चीज़ भी ये अंजीर खाने से ठीक हो जाएगी। यदि आपको वहाँ पे शुगर क्रेविंग बढ़ रही है, प्रेगनेंसी के दौरान आपकी बॉडी में शुगर की मात्रा ऊपर नीचे होती रहती है, उसके चलते आपको स्वीट क्रेविंग भी बढ़ जाएगी। यदि फिर से आप स्वीट खाएंगे तो वजन जल्दी से बढ़ेगा। तो यदि आपको स्वीट क्रेविंग हो रही है उस टाइम पे आप अंजीर खा लेंगे तो कुछ मीठा खाए ऐसा आपको फील आ जाएगा, आपकी स्वीट क्रेविंग भी कम हो जाएगी। दूसरा, इसके अंदर विटामिन बी सिक्स बहुत अच्छी मात्रा में है, कैल्शियम अच्छी मात्रा में है, विटामिन ए अच्छी मात्रा में है, विटामिन सी अच्छी मात्रा में है। तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर बच्चे के ग्रोथ के लिए भी फ़ायदा करेगी, आपके हेयर और आपकी स्किन को भी अच्छा रखेगा। यदि आपकी स्किन में पिगमेंटेशन स्टार्ट हो गया है तो अंजीर खाने से वो पिगमेंटेशन भी कम हो जाएगा। इसके अंदर कैल्शियम अच्छी मात्रा में तो आपकी हड्डियों के लिए भी फ़ायदेमंद है। यदि आपको कमर दर्द की दिक्कत रहती है, पैरों में दिक्कत रहती है तो उसको भी कम करने में हेल्प करेगा। तो ये बात तो हो गई आपके अंदर क्या क्या फ़ायदे हैं। अब बच्चे के फ़ायदे की बात तो करेंगे, लेकिन उससे पहले जो मेन क्वेश्चन था, खा सकते तो कितना खाना चाहिए? खा तो सकते, मैंने जैसे आगे बताया इतने सारे फायदे हैं तो उसको खाना ही चाहिए। फायदे कितने भी हो, लेकिन यदि आप उसको मॉडरेशन में खाएंगे तो ही उसका फायदा मिलेगा, वरना उसका नुकसान ज़्यादा होगा। तो अच्छा है, उसका मतलब ये नहीं कि आप दिन में चार पाँच छः इतने अंजीर खा लो, आपको डेली के एक या दो अंजीर ही खा सकते हैं। अब कभी-कभी ये भी क्वेरी आती है कि यदि हमारे यहाँ फ्रेश अंजीर मिलता है तो वो खा सकते हैं, फ्रूट मिलता है वो खा सकते हैं। जी हाँ, आप फ्रेश अंजीर भी खा सकते हैं। यदि ड्राई अंजीर है तो एक या दो अंजीर खा सकते हैं। और आपको किस तरह से खाना चाहिए, रात में उसको भिगो दो, सुबह में वो खा लो, उसका पानी निकाल के वो पी सकते हैं। दूसरा, उसकी स्मूदी भी बना सकते हैं। एक बनाना ले लो, अंजीर ले लो, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल दो, अच्छी स्मूदी बन जाएगी। तो आप स्मूदी के तौर पे भी ले सकते हैं। या फिर आप ऐसे भी पूरे दिन में सुबह में एक अंजीर खाया, शाम को आपको थोड़ी सी स्वीट करेंगे, शाम को एक अंजीर खा लो। ऐसे भी ड्राई अंजीर बिना भिगोए भी आप उसको खा सकते हैं। आप अंजीर ड्राई फ्रूट के लड्डू भी बना सकते हैं। तो जब भी भूख लगे एक लड्डू खा लो। तो वेराइटी ऑफ फॉर्म में और भी कोई रेसिपी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, दूसरे व्यूअर को भी हेल्प मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप अंजीर डेली का एक या दो खा सकते हैं, उससे ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं खाना है, वरना फ़ायदे के अलावा नुकसान ज़्यादा होगा वहाँ पे। अब अंजीर खाना है तो कब खा सकते हैं वो तो मैंने बता दिया, आप सुबह में भी खा सकते हैं, दोपहर में भी खा सकते हैं, रात में भी खा सकते हैं, फ़ायदे सेम है। ऐसा नहीं कि सुबह में ही खाना है, पूरे दिन में कभी भी आप उसको खा सकते हैं।
अंजीर से कोई नुकसान होता है? जी हाँ, यदि आप बहुत ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो डायरिया की दिक्कत हो सकती है। यदि आपको अंजीर से एलर्जी है तो स्किन के ऊपर इरिटेशन, इचिंग ये सब भी हो सकता है, लेकिन ऐसे जनरली और कोई साइड इफेक्ट इसकी नहीं है। अब बच्चे के लिए क्या फ़ायदा करेगी, तो ये जैसे मैंने आगे बताया था, इसके अंदर कैल्शियम अच्छा है तो बच्चे के हड्डी के विकास के लिए अच्छा काम करेगी, उसके दांतों के विकास के लिए अच्छा काम करेगी। इसके अंदर विटामिन सी है जो उसके स्किन को अच्छा रखेगी, उसको हेयर को अच्छा रखेगा। उसके अंदर आयरन है तो बच्चे का हीमोग्लोबिन लेवल भी अच्छे से मेंटेन करेगा। उसके अंदर ओमेगा थ्री है तो वो आपके बच्चे के बौद्धिक विकास के लिए भी बहुत अच्छा काम करेगा। तो इस तरह से अंजीर आपके लिए भी उतना ही फायदेमंद है, बच्चे के लिए भी उतना ही फायदेमंद है। तो आप डेली का अंजीर खाना शुरू कर सकते हैं। यदि आपको आगे वहाँ पे अबॉर्शन की हिस्ट्री रही थी या बार बार मिसकैरेज हो जाता है तो पहले तीन महीने में आप उसको अवॉइड भी कर सकते हैं। चौथे महीने से आप उसको खाना शुरू कर दीजिए। पहले तीन महीने में यदि गर्मियाँ स्पेशली है तो पहले तीन महीने में आप उसको नहीं खाएंगे, क्योंकि जैसे मैंने आगे बताया था नहीं खाएंगे तो उतना कोई नुकसान नहीं होगा, आपकी ऑलरेडी टेबलेट चल रही होगी। लेकिन ये गर्म तासीर के तो रहती है, तो पहले तीन महीने में इसको अवॉइड कीजिएगा। चौथे महीने से लेकर डिलीवरी तक आप उसको डेली के एक या दो अंजीर खा सकते हैं। इसमें से भी कुछ क्वेरी हो, कुछ कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर Instagram पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चले फ्रेंड, फिर से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.